एक भाग्यवादी होते हैं जिनको हम ज्योतिष कहते हैं, वो कहते हैं कि हमारा प्रारब्ध ही हमको सुख और दुख देता है। कोई व्यक्ति हमको सुख दे रहा है, वो व्यक्ति नहीं दे रहा है, हमारा प्रारब्ध उस व्यक्ति के माध्यम से हमको सुख दे रहा है। और कोई हमको दुख दे रहा है, वो व्यक्ति हमको दुख नहीं दे रहा है, उस व्यक्ति के माध्यम से हमारा प्रारब्ध हमको दुख दे रहा है। प्रारब्ध भी दो तरह का होता है, एक संचित प्रारब्ध होता है और एक क्रियमाण प्रारब्ध होता है। संचित प्रारब्ध जो पूर्व में हमने किया है उसकी वजह से हमें जो मिल रहा है वो संचित प्रारब्ध है, और एक क्रियमाण है, इस जन्म में जो आपने किया है उसकी वजह से जो आपको मिल रहा है वो क्रियमाण प्रारब्ध है। आपको दुख पर दुख आ रहे हैं, आप बहुत प्रयास बाद भी आपके दुख नहीं जा रहे हैं, तो आपको मानना चाहिए कि आपका पूर्व में कुछ ऐसा बुरा किया हुआ है कि वो बुरा हमारा प्रारब्ध बनकर के हमको दुखी कर रहा है। ये आपके संचित हैं। और एक क्रियमाण है जो आपको दुखी दुख दुखिया सुख देता है। आप यहां पर बैठे हैं और किसी बात में आप अपने से थोड़े तगड़े आदमी को एक थप्पड़ मार दो तो वो आपके हाथ पांव तोड़ देगा कि नहीं? अरे हाँ ना तो बोलो, तोड़ेगा ना। तो ये क्या हो गया आपका क्रियमाण प्रारब्ध हो गया है। आपने किसी की प्रशंसा की दी, वो प्रसन्न हो गया, ये क्रियमाण प्रारब्ध है। आपने किसी की निंदा, किसी किसी गाली दी, किसी का बुरा किया, उसने आपके साथ बुरा कर लिया, तो ये हो गया क्रियमाण प्रारब्ध। तो यहां पर ज्योतिषी लोग कहते हैं कि आपका भाग्य, आपका प्रारब्ध ही आपको सुख और दुख देता है, कोई नहीं देता है। और तीसरे होते हैं कर्मयोगी। कर्मयोगी क्या कहते हैं? आपका कर्म ही आपको सुख देता है और आपका कर्म ही आपको क्या देता है?